हेलो दोस्तों, DINESH CHOUDHARY द्वितीय वीडियो लेकर आया हूं आपके लिए। इसमें हम पूर्व लेक्चर को आगे बढ़ाते हुए संविधान को आगे पढ़ेंगे। सबसे पहले आप सब लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने पहले वीडियो में बहुत सारा लाइक और कमेंट किया। इस प्रोसेस को हम अब लगातार कंटिन्यू करने जा रहे हैं। मैं लगातार आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊंगा जिससे आप लोगों को निःशुल्क शिक्षा प्रदान की जा सके। आज से हम एक नई व्यवस्था भी शुरू कर रहे हैं। Telegram Channel के माध्यम से जो मैं पढ़ा रहा हूँ इसके नोट्स भी अवेलेबल करा दिए जाएंगे और साथ साथ लाइव चैनल का अपडेट भी उसी पे दे दिया जाएगा। शुरू करते हैं। जैसा कि हमने पिछली कक्षा में पढ़ा था कि संविधान क्या होता है, संविधान कैसे बनता है, उसके आधार आ, क्या थे, उसकी अवधारणा क्या थी और विश्व के विभिन्न देशों में संविधान का क्या प्रोसेस है। आज उसके आगे बढ़ते हुए हम इस क्लास को शुरू करेंगे। गणेश जी का नाम लेकर इस कक्षा को शुरू करते हैं। श्री गणेशाय नमः। और मैं अपने शिक्षक को नमन कर लूं। इसके बाद हम अपने मूल सब्जेक्ट पे आ जाते हैं। आज के इस लेक्चर में हम फोकस करेंगे कि संविधान निर्माण की प्रक्रिया क्या रही, संविधान सभा का क्या रोल रहा और संविधान सभा ने किस तरीके से, किस प्रक्रिया के माध्यम से हमारे संविधान को बनाया, किन चरणों से होकर, किन स्टेप्स के माध्यम से हमारा संविधान बना। चलिए शुरू करते हैं। हमने कल ये पढ़ा था कि संविधान का विचार भारत में कहाँ से आया, इसको जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। भारत में संविधान का जो विचार है वो सबसे पहले बाल गंगाधर तिलक द्वारा अपने स्वराज विधेयक में अठारह सौ पंचानवे में दिया गया था। ये वो पहला कदम था जिसमें किसी भारतीय द्वारा भारत के लिए एक संविधान की मांग या संविधान की बात कही गई थी। आगे बढ़ के 20वीं शताब्दी में गांधी जी ने एक भाषण दिया 1922 में, जिसमें ये कहा गया था कि भारतीयों का जो संविधान है वो भारतीयों की इच्छा अनुसार होना चाहिए और ये एक आ, थम, आ, मील का पत्थर साबित हुआ भारतीयों को अपने संविधान के लिए प्रेरित करने में। और आगे बढ़कर जब अंग्रेजों ने भारतीयों को चैलेंज किया कि क्या भारतीय अपने खुद के लिए ऐसी व्यवस्था बना सकते हैं जो उनके लिए संविधान का काम करे, तो मोतीलाल नेहरू ने आगे बढ़कर एक रिपोर्ट प्रकाशित की। उन्नीस सौ उनतीस में यह रिपोर्ट प्रकाशित हुई थी, जिसमें कुछ आधारभूत सिद्धांत, कुछ आधारभूत बिंदुओं का वर्णन था जिससे भारत में व्यवस्था बनाई जा सकती थी। और आगे बढ़ते हैं, भारतीयों की ओर से संविधान सभा का सर्वप्रथम मांग, सर्व सर्वप्रथम इसके लिए मांग जो है वो 1934 में रांची में स्वराज पार्टी में एक विधेयक या एक प्रस्ताव ला करके की गई थी।
ये बहुत इंपॉर्टेंट बात थी। 1934 में ही भारत के एक प्रसिद्ध विद्वान एम एन रॉय ने एक प्रारूप तैयार किया और संविधान सभा के गठन का विचार दिया। इसी से आगे बढ़कर संविधान सभा किस प्रकार बनाई जानी चाहिए, इस बात पर सब लोगों ने ध्यान आकर्षण किया। 1936 में कांग्रेस पार्टी ने अपने एक अधिवेशन में संविधान सभा के अर्थ, महत्व और संविधान कैसा होना चाहिए, इन बातों की पूरी तरह व्याख्या की और एक प्रस्ताव पारित किया। तो 1936 में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में संविधान सभा के अर्थ और महत्व की चर्चा की गई थी। याद रखिएगा, यह महत्वपूर्ण बिंदु है कि कांग्रेस ने पहली बार किस अधिवेशन में यह प्रस्ताव पारित किया था कि संविधान सभा होनी चाहिए, बननी चाहिए, उसका अर्थ या महत्व की व्याख्या की गई। तो 1936 का लाहौर लखनऊ अधिवेशन था। ब्रिटिश सरकार ने भी इसे दो चरणों में, दो तीन चरणों में माना। सबसे पहले उन्होंने 1940 में हमारे सामने एक अगस्त प्रस्ताव पेश किया और अगस्त प्रस्ताव में यह स्वीकार किया गया कि भारतीयों के लिए एक संविधान सभा होनी चाहिए, लेकिन उन्होंने इसे दिया नहीं। हमें हमारे सामने केवल एक विचार प्रस्तुत किया था। लेकिन क्रिप्स मिशन जब भारत आया 1942 में, तो इसमें अंग्रेजों द्वारा भारतीयों के समक्ष प्रस्ताव के रूप में यह प्रस्तुत किया गया कि युद्ध के पश्चात एक संविधान सभा बनाई जाएगी, एक निर्वाचित संविधान सभा बनाई जाएगी जो भारतीयों के लिए संविधान का निर्माण करेगी। खैर, इस क्रिप्स मिशन को हमने अस्वीकार कर दिया क्योंकि इसमें सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भारत को शामिल करने की बात कही गई थी, इसलिए मुस्लिम लीग और कांग्रेस दोनों ने इसे अस्वीकार किया। इसके बाद कैबिनेट मिशन लाया गया, जिसे अभी हम आगे पढ़ेंगे। हमने ये भी याद है कि मुस्लिम लीग जो है वो शुरुआत में संविधान सभा और संविधान बनाने में शामिल नहीं होना चाहता था, लेकिन जब उनकी मांगे पूरी कर ली गई, उनकी शर्तें पूरी कर दी गई, तो उन्होंने संविधान सभा में हिस्सा लिया और बढ़ चढ़कर संविधान बनाने में भाग लिया। अंबेडकर जी का भी यही विचार था कि भारत के लिए किसी नए संविधान की जरूरत नहीं है, संविधान सभा की भी कोई आवश्यकता नहीं है। 1935 का जो अधिनियम है इसी को आ, हम आगे बढ़ाकर या इसी को संशोधित करके हम भारत की व्यवस्था को बना सकते हैं। इस प्रकार सब लोगों ने अपने अपने विचार दिए। अंततः जब भारत छोड़ो आंदोलन, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किए गए प्रयासों और अनेक क्रांतिकारी गतिविधियों के बाद अंग्रेजों को यह स्पष्ट हो गया कि भारत को अब गुलाम नहीं रखा जा सकता। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट पे आ जाते हैं कि कैबिनेट मिशन, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। कैबिनेट मिशन क्या था और इसने संविधान सभा को कैसे बनाया, ये जान लेने पर आपको समझ आने लगेगा कि संविधान सभा किन लोगों के द्वारा बनाई गई और संविधान सभा में कौन-कौन सदस्य थे। आइए अब समझते हैं। कैबिनेट मिशन जो है उसका नाम कैबिनेट मिशन क्यों रखा गया। देखिए, कैबिनेट मिशन में ये जो शब्द है कैबिनेट, ये अंग्रेजों द्वारा अपनी कैबिनेट के तीन सदस्यों के लिए यूज किया गया था। कैबिनेट मिशन में जो तीन सदस्य थे वो तीनों के तीनों ब्रिटिश की, ब्रिटेन की उस समय की सरकार के केंद्रीय कैबिनेट मंत्री थे, इसलिए इस मिशन को कैबिनेट मिशन नाम से जाना गया है। ये महत्वपूर्ण बात है, आप लोग याद रखेंगे। इसमें टोटल तीन सदस्य थे। अब इनके बारे में हम जान लेते हैं। तीनों में पहले व्यक्ति पैथिक लॉरेंस थे। पैथिक लॉरेंस उस समय भारत सचिव हुआ करते थे। दूसरे व्यक्ति स्टैफोर्ड क्रिप्स थे, ये व्यापार बोर्ड के अध्यक्ष हुआ करते थे। और तीसरे व्यक्ति एवी अलेक्जेंडर थे। एवी अलेक्जेंडर उस समय नौसेना मंत्री थे। क्योंकि तीनों ही कैबिनेट मंत्री थे इसलिए इसे कैबिनेट मिशन कहा गया है। ये आप याद रखेंगे कौन व्यक्ति किस पद पे था। अब हमें तीनों व्यक्ति नाम याद करने हैं, तो मैंने अपने खुद के याद करने के लिए एक शब्द कोट कर रखा है, के ए एल। के से हमें क्रिप्स याद रखना है, ए से हमें अलेक्जेंडर याद रखना है, एल फॉर लॉरेंस याद रखना है। ऐसे हमें, क्योंकि बड़े पूरे पूरे नाम याद करना कठिन होगा, इसलिए मैंने इनके पीछे का हिस्सा या उनका उपनाम जो है ये वाला कोड बनाकर याद कर रखा है। ऐसे मैं कोड से, ट्रिक के माध्यम से आपको बहुत सारी चीजें याद करवाने वाला हूँ। संविधान में लगभग आधी से ज्यादा चीजें हम कोड के माध्यम से याद करेंगे, ये हमें याद रहे। एक बार पीएससी ने ऐसा प्रश्न भी पूछा था कि निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य हिस्सा नहीं था, तो वहां ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। कैबिनेट मिशन का काम क्या था? कैबिनेट मिशन को कार्य दिया था कि भारत में शांतिपूर्ण सत्ता हस्तांतरण के उपाय और संभावनाएं उसे बतानी थी कि किन किन आधारों पर संविधान, भारत में संविधान निर्माण किया जा सकता है, कैसे सत्ता हस्तांतरित की जा सकती है, जो उसने किया भी। आगे इससे रिलेटेड हमें दो तारीखें बहुत इंपॉर्टेंट है, वो याद रखनी है। पहली तारीख है 24 मार्च 1946। इस तारीख को कैबिनेट मिशन जो है वो दिल्ली पहुंचा था, वो भारत में आ गया था। एक तारीख और है 16 मई 1946। इस तारीख को उसने अपना जो प्रस्ताव है, अपना जो प्लान है वो प्रस्तुत किया था। इसने अपना प्रस्ताव जो है वो प्रस्तुत किया था। ये दोनों तारीखें एक साथ जब आती हैं तो कंफ्यूज करती हैं, क्योंकि कुछ किताबों में इनको सही तरीके से एक्सप्लेन नहीं किया गया है। आप लोग याद रखेंगे 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन भारत आया था। ये तारीख जरूर याद कर लें। याद करने के लिए मैंने इसको ऐसे कर रखा है, गिनती बोले 2 3 4, अब 24 मार्च याद हो जाएगा, क्योंकि ये सब घटनाएं 1946 की है तो 46 याद करने की जरूरत नहीं, वो हो जाता है। दूसरी तारीख 16 मई है, इसको इसने अपना प्रस्ताव, अपना प्लानिंग भारतीयों के सामने रखा था। अब इसका प्लानिंग क्या था?
इसका प्लानिंग था, उसे हम आगे बढ़ते हैं, समझते हैं। देखिए, इसको भारत के लिए एक संविधान सभा बनानी थी कि उन सदस्यों का चुनाव करे जो भारत का, पूरे भारत का प्रतिनिधित्व भी कर लें और भारतीयों के लिए एक प्रबुद्ध वर्ग के रूप में संविधान का निर्माण करे, ऐसी सभा बनानी थी। तो इसने प्रत्यक्ष तरीके को ना अपनाते हुए, क्योंकि हमारे यहाँ 1945, 1946 का जो दिसंबर और जनवरी महीना था, मतलब 1945 के दिसंबर और 46 के जनवरी में हमारे यहाँ प्रांतों में चुनाव हुए थे। जैसे अभी राज्यों में चुनाव होते हैं ना, जैसे मध्य प्रदेश में चुनाव होना है, राज, राजस्थान में चुनाव होना है, ऐसे उस समय के जो भारत था उसमें प्रांत हुआ करते थे और उन प्रांतों में जो चुनाव है वो 1945 में हुए थे। तो इसने कहा कि हम सीधे तौर पर भारत में चुनाव ना कराते हुए, क्योंकि अभी अभी चुनाव हुआ है और ये जो प्रांतों के जो सदस्य हैं या प्रांतीय सभाओं के जो सदस्य हैं ये जनता के प्रतिनिधि ही हैं, इसलिए क्यों ना इनके माध्यम से कुछ लोगों को चुन लिया जाए। जैसे आजकल राज्यसभा में चुनाव होते हैं अप्रत्यक्ष तरीके से, हम विधानसभा का चयन करते हैं और विधानसभा के सदस्य राज्यसभा के प्रतिनिधियों को चुनते हैं। तो सेम उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए इन्होंने जो उस समय की प्रांतीय संसदें थी, प्रांतीय संसदों ने संविधान सभा के जो सदस्य थे अलग-अलग राज्य को अपनी जनसंख्या के आधार पर आवंटन किया गया था, उसके आधार पर सभी प्रांतीय सभाओं ने सदस्यों का चयन किया। अर्थात एक अप्रत्यक्ष विधि अपनाई गई है संविधान सभा के चयन की। ध्यान रखिएगा, सब लोगों को ये बात पता होती है कि अप्रत्यक्ष तरीके से चुना गया, लेकिन अप्रत्यक्ष में कौन सा तरीका था? तो अप्रत्यक्ष का तरीका था कि उस समय की जो प्रांतीय सभाएं थी जिनका चुनाव कुछ ही समय पहले हुआ था, छह माह पहले ही हुआ था, उनके सदस्यों में सदस्यों को कहा गया कि आप अपने राज्यों में प्रत्येक 10 लाख की जनसंख्या पर एक प्रतिनिधि के आधार पर। अब यहां याद रखिएगा, मैं 10 लाख बोल रहा हूं, इसका मतलब ऐसा फिक्स नहीं है कि एकदम कैलकुलेटिव कि 10 लाख ही फिक्स चाहिए। हो सकता है कहीं कहीं पे नौ लाख पचास हजार रहा हो, कहीं कहीं नौ लाख साठ हजार रहा हो, कहीं दस लाख पचास हजार रहा हो। इसलिए हमने आनुपातिक प्रतिनिधित्व शब्द का भी यूज किया, क्योंकि वो एकदम फिक्स नहीं है कि दस लाख ही हो, लेकिन ये बातें हमें एग्जाम में पूछी जाती हैं कि जो संविधान सभा के सदस्य हैं वो प्रत्येक दस लाख की जनसंख्या पर एक प्रतिनिधि के रूप में, आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर और अप्रत्यक्ष चुनाव लड़ करके। अब यहाँ एक विशेष बात और याद रखिएगा, जो प्रांतीय संविधान सभा के सदस्य, प्रांतीय संसदों के सदस्य चुने गए थे वो वयस्क मताधिकार पर के आधार पर या सीमित मताधिकार के आधार पर चुने गए थे। इस कारण से यहाँ एक विशेष बात यह भी पूछी जाती है। तो इसकी चार विशेषताएं हो गई, दस लाख के आधार पर, दस लाख पर एक प्रतिनिधि के रूप में, अनुपातिक प्रतिनिधित्व करते हुए, अप्रत्यक्ष चुनाव कराकर या अप्रत्यक्ष तरीके को अपनाकर, वयस्क सीमित मताधिकार का उपयोग करते हुए संविधान सभा के सदस्यों को चुना गया था।
अब हम ये समझते हैं कि क्या सभी सदस्यों को संविधान सभा में चुना गया था? तो नहीं। देखिए, उस समय का जो भारत था वो उस समय का भारत कुछ इस प्रकार था, हमें याद रखना चाहिए। थोड़ा मैं बन से के माध्यम से समझते हैं कि उस समय का जो भारत था वो कुछ इस प्रकार से आ, हुआ करता था। थोड़ी स्पेस पे अच्छे से बना लेते हैं। ये जो पूरा भारत था ये तीन भागों में बटा हुआ था। देखिए, भारत का बहुत सारा क्षेत्र ऐसा था जो सीधे तौर पर अंग्रेज अपने अधीन कर लिए थे जिस क्षेत्र को, उसे अब हम प्रांतीय गवर्नर के प्रांत के नाम से जानेंगे। उस समय भारत में 11 प्रांत हुआ करते थे। इसके अलावा कुछ क्षेत्र ऐसे थे जहां पर अंग्रेज जो हैं वो अपनी सेना रखकर अपने खुद के जमीन के या उस क्षेत्र पर अंग्रेज खुद रहते थे, उसे हम कमिश्नरी क्षेत्र के नाम से जानेंगे। और भारत में कुछ ऐसे भी क्षेत्र थे जहां पर अभी भी देसी रियासतों का वर्चस्व था या देसी रियासतों के राजा हुआ करते थे। अब उस समय देसी रियासतें तो 561 थी, लेकिन आ, सारे सारी देसी रियासतों को संविधान सभा में शामिल करना मुश्किल था। तो इन लोगों ने भारत में क्योंकि 10 लाख की जनसंख्या पर एक प्रतिनिधि को चुनना है, उस समय भारत की लगभग जनसंख्या 35 करोड़ के आसपास हुआ करती थी, तो ऐसे तीन सौ उनब्बे, थ्री एटी नाइन सदस्यों को चुना गया। लेकिन उसे हम टुकड़ों में बांटकर समझते हैं कि जो टोटल 389 सदस्य हैं उसमें से दो सौ बानवे तो उन क्षेत्रों से जहां गवर्नर के प्रांत थे, अर्थात 11 प्रांतों से चुने गए। चार कमिश्नरी क्षेत्रों से एक एक सदस्य के आधार पर चार कमि चार सदस्य चुने गए और देसी रियासतों से कुल मिलाकर 93 सदस्य चुने गए। अब देखिए, इसका और इसका मतलब गवर्नर के प्रांतों का और कमिश्नरी क्षेत्रों में तो चुनाव चुना जाना है सदस्यों को अप्रत्यक्ष रूप से, लेकिन दिया देसी रियासत के जो सदस्य थे उनमें 561 देसी रियासतों में से जो छोटी-छोटी रियासतें थी उनमें दो चार रियासतों को मिलाकर के एक सदस्य और बड़ी-बड़ी रियासतों में कहीं-कहीं कुछ ज्यादा मात्रा में कहीं एक या कहीं दो ऐसे सदस्यों का चयन किया गया। इस तरीके से कुल 93 सदस्य जो थे वो देसी रियासतों के माध्यम से मनोनयन करके संविधान सभा में पहुंचाए गए और ये जो सदस्य थे वो चुन करके संविधान सभा में पहुंचाए गए। अब हमने समझ लिया है कि भारतीय संविधान सभा में कुल 389 सदस्य थे, जिसमें प्रांतों से कुछ सदस्य आए, चार कमिश्नरी क्षेत्रों से आए, कुछ देसी रियासतों से आए। ये कुल सदस्य जो है वो हमें याद रखना है। अब उस समय चार कमिश्नरी क्षेत्र कौन-कौन से हुआ करते थे वो भी याद रख लें। चार कमिश्नरी क्षेत्र में सबसे पहला दिल्ली महत्वपूर्ण था, उसके बाद अजमेर, उसके बाद मारवाड़ और कुर्ग बलूचिस्तान। ऐसे चार कमिश्नरी क्षेत्र से थे जहां से एक-एक प्रतिनिधि को इसमें जगह मिली थी। ये जो 389 सदस्य थे, क्या इनको आ, किसी भी आधार पर चुन लिया गया था? नहीं, उसे तीन भागों में बांटा गया था। याद रखिएगा, संविधान सभा के सदस्यों को चुनने में तीन भागों में बांटा गया। पहले मुस्लिम थे या मुस्लिमों को उसमें कुछ विशेष स्थान दिया गया, फिर सिखों को कुछ सीटें आवंटित की गई और बाकी के जो धर्म या बाकी के जो वर्ग का प्रतिनिधित्व करते थे उन्हें सामान्य नाम देकर के उनको प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया। अर्थात संविधान सभा के सदस्यों को तीन भागों में बांटा जा सकता है, मुस्लिम, सिख और सामान्य। अब जब इनका चुनाव हुआ तो वो जो चुनाव होगा वो तो केवल दो सौ छियानवे सीटों पर होगा। कैसे? दो सौ बानवे या 292 तो प्रांतों के प्रतिनिधि और चार जो हैं वो कमिश्नरी क्षेत्रों के प्रतिनिधि, तो इन्हीं में चुनाव होगा। तो उनमें से 213 सीटें सामान्य को, 79 मुस्लिम क्षेत्रों में मुस्लिमों को और चार सीटें सिखों के लिए आवंटित की गई, जहां इनका चुनाव लड़ना था या इनको चयन करना था। जो देसी रियासत के लोग थे उस पर ये सामान्य मुस्लिम और सिख ऐसा वाला वर्गीकरण लागू नहीं होता है, वो केवल इन सीटों पर लागू होगा। इस तरीके से एक चुनाव का आयोजन किया गया। अब उस चुनाव का रिजल्ट क्या रहा? चुनाव का रिजल्ट है कि टोटल 389 सदस्य चुनने हैं, जिसमें इनका चुनाव होना है, जिसमें कांग्रेस पार्टी जो उस समय सबसे बड़ी पार्टी होती थी उसको सर्वाधिक सीटें 208 सीटें मिली। मुस्लिम लीग जो है उसे 73 सीटें प्राप्त हुई और बाकी कुछ कुछ क्षेत्रों में निर्दलीय प्रतिनिधि या सिख और बाकी सब लोग प्रतिनिधि के रूप में 15 अन्य सदस्य चुने गए। देसी रियासतों के जो सदस्य थे उसे पार्टीवार विभाजित नहीं करना है। यह विशेष बात याद रखनी है कि जो देसी रियासतें हैं वो शुरुआत में हमारी संविधान सभा में भाग नहीं लेना चाहती थी, वो शामिल नहीं होना चाहती थी, लेकिन एक एक करके बाद में सारी देसी रियासतें भारत में इस संविधान सभा में भी प्रतिनिधि बनी और भारत का में भी उनका विलय किया गया। आगे हम पढ़ेंगे कि उनका विलय किस तरीके से किया गया। एक ऐसी रियासत थी विशेष रूप से हैदराबाद, जिसने अंत तक या संविधान बन जाने तक कभी भी संविधान सभा में पार्टिसिपेशन नहीं किया, उसका कोई प्रतिनिधि वहां शामिल नहीं था और वो एक ही रियासत थी हैदराबाद। याद रखिएगा, ये बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है, हमसे एक बार प्रश्न भी पूछा जा चुका है, अभी आगे हम प्रश्न भी देखेंगे इससे रिलेटेड। अब हम उस समय की पृष्ठभूमि को थोड़ा समझ लेते हैं ताकि और फैक्ट को कवर कर पाएं। देखिए, सबसे पहले हम समझते हैं कि जब हमारे देश में कैबिनेट मिशन आया और संविधान सभा का निर्माण होने लगा, तब ब्रिटेन में क्या स्थिति थी या ब्रिटेन में क्या स्थितियां बनी थी। देखिए, थोड़ा पीछे जाकर समझते हैं। 29 जुलाई 1945 को ब्रिटेन में चुनाव हुए थे और ब्रिटेन में जो उस समय की कंजर्वेटिव पार्टी थी वो हार गई और लेबर पार्टी जीत गई थी। लेबर पार्टी भारत में स्वतंत्रता का पक्ष रखती थी, इसलिए अगले ही चरण में उन्होंने संविधान बनाने या संविधान सभा बनाने के लिए संविधान सभा का प्रस्ताव भारत को भेजा।
इसके बाद हमें यह याद, फैक्ट के रूप में प्रश्न पूछे जाते हैं कि जब भारत में संविधान सभा का निर्माण हुआ या भारत आजाद हुआ तो उस समय ब्रिटेन का राजा कौन था। हम फैक्ट के रूप में याद रखें, ऐसी छोटी-छोटी चीजें छोड़नी नहीं है। ब्रिटेन का उस समय राजा जॉर्ज सिक्स हुआ करता था। ये 1936 से लेकर उन्नीस सौ बावन तक ब्रिटेन के राजा रहे। अब प्रश्न ऐसा हो सकता है कि भारत की आजादी के समय ब्रिटेन का राजा कौन था, भारत के संविधान लागू होने के समय कौन था, भारत के गणतंत्र होने पर कौन ब्रिटेन का राजा था। तो क्योंकि ये 36 से इक्यावन तक का पूरा साल कवर करते हैं, इसलिए सभी का आंसर ब्रिटेन जॉर्ज सिक्स हो जाएगा। सेम प्रश्न पूछा जा सकता है कि ब्रिटेन का उस समय प्रधानमंत्री कौन था। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री जो चुनाव जीत कर आए थे वो क्लीमेंट एटली थे और ये भी 1945 से 51 तक अपने पद पर रहे। तो अगर सारे प्रश्न पूछे जाएं कि संविधान सभा के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था, भारत की आज़ादी के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था, या भारत के गणतंत्र होने के समय भारत का प्रधानमंत्री, ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था, तो सबका आंसर क्लीमेंट एटली हो जाएगा। ये छुपे हुए प्रश्न होते हैं जो हमसे पूछ लिए जाते हैं और फिर हमें समझ नहीं आता कि क्या आंसर करें। कैबिनेट मिशन जो भारत भेजा गया था उसका अध्यक्ष कौन था। अभी हमने एक कोड बना करके याद किया कि तीन सदस्य थे उसमें, क्रिप्स, अलेक्जेंडर और लॉरेंस। तो इसके जो पीछे वाला ये एल है, पेथिक लॉरेंस, ये उस समय इस कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष थे और ये दो इसके सदस्य थे। याद रखिएगा आप लोग, ये हमसे पूछे जाने वाले जैसे प्रश्न हैं। अब हम कुछ प्रश्नों पे फोकस करते हैं कि मैं इतना डीप में क्यों जाकर आपसे ऐसी बातें कर रहा हूं कि मैं ब्रिटेन के राजा भी बता रहा हूं, ब्रिटेन का प्रधानमंत्री भी बता रहा हूं। देखिए, हमसे पूछे जो प्रश्न गए हैं, जैसे अभी 2022 में एक प्रश्न पूछा गया कि जवाहरलाल नेहरू ने भारत की संविधान सभा की किस बैठक में उद्देश्य प्रस्ताव रखा था। अभी पूछा गया था ये प्रश्न और अधिकांश लोगों ने इसका आंसर तीसरा किया, लेकिन जब आयोग के आंसर की सीट आई तो उसमें पांच था, क्योंकि हमने इसको क्रम से पढ़ रखा था कि 9 दिसंबर, 11 दिसंबर, 13 दिसंबर, और सबको पता है जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव 13 दिसंबर को रखा था, लेकिन हम वो क्रम से बनाने के कारण भूल गए। अब आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि इसका असली आंसर क्या है। लास्ट में वीडियो के खत्म होने पर मैं इसका आंसर आपको बताऊंगा। एक प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा का सदस्य था, तो ऐसे सारे पॉइंट्स को कवर करने के लिए मैंने इसको और थोड़ा सा डिटेल में रखा है। अब हम जो संविधान सभा है उसकी थोड़ी और डिटेल में चल रहे हैं। 389 जो सदस्य हैं वो भारत की संविधान सभा के थे, लेकिन 1947 में एक अधिनियम बनाया गया, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम, जिसके माध्यम से भारत और पाकिस्तान ये दो अलग-अलग राज्य बन गए। अब जब दो अलग-अलग देश बनाए गए तो सब हमारी जो संविधान सभा है जिसमें 389 सदस्य उनको भी बांटना पड़ेगा क्योंकि कुछ सदस्य पाकिस्तान चले जाएंगे। तो इसमें से जो 90 सदस्य हैं अब वो माइनस हो जाएंगे, 90 सदस्य पाकिस्तान चले जाएंगे, तो भारत की जो संविधान सभा है उसमें कुल 299 सदस्य ही बचेंगे। अब हम इनका फिर से बाइफर्केशन पढ़ लेते हैं कि 299 सदस्य में से दो सौ उनतीस सदस्य प्रांतों के प्रतिनिधि और 70 सदस्य जो हैं वो देसी रियासतों के प्रतिनिधि के रूप में बचे थे। और थोड़ा डीप में चलते हैं। इन सदस्यों को अगर हम अनुसूचित जाति, जनजाति या महिला के रूप में बांटें, एक बार प्रश्न पूछा जा चुका है कि संविधान सभा में कुल कितनी महिला सदस्य थी, आंसर है 15 सदस्य थी। अभी हम इनको और डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन ये प्रश्न अनुसूचित जाति जनजाति नहीं पूछे गए तो हो सकता है ये आ जाए अब, इसलिए एक एक फैक्ट को फोकस करना है। तो अनुसूचित जाति के टोटल 26 सदस्य संविधान सभा में शामिल थे, अनुसूचित जनजाति के टोटल 33 सदस्य संविधान सभा में शामिल थे। आइए इन पे और फोकस करते हैं। हम जो 15 महिलाएं सदस्य थी उनको और डिटेल में अंदर जाकर पढ़ते हैं। सबसे पहली सदस्य थी विजया लक्ष्मी पंडित। इनके बारे में कुछ फैक्ट याद रख लेते हैं। ये नेहरू जी की बहन थी, कैबिनेट मंत्री बनने वाली भारत की पहली महिला थी। 1937 में जो संयुक्त प्रांत, जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश है, उसका उस समय नाम संयुक्त प्रांत हुआ करता था, कि विधानसभा से नियुक्त होकर स्वास्थ्य मंत्री बनी थी और भारत की पहली महिला जो कि यूनाइटेड नेशन में महासभा में जाकर के अध्यक्षता करती है और वो पहली महिला बनती है विश्व की। तो उन्नीस सौ तिरपन में यूनाइटेड नेशन की महासभा के अध्यक्ष बनने वाली प्रथम महिला विजया लक्ष्मी पंडित थी। याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। संविधान सभा की सदस्य रही और संविधान सभा में इनका चयन संयुक्त प्रांत से हुआ था, संयुक्त प्रांत की रहने वाली थी ये। अब देखिए, जैसे हम इनको ना तो इतिहास में पढ़ते हैं ना किसी और सब्जेक्ट में पढ़ते हैं, तो ऐसे लोगों के बारे में जो फैक्ट है वो एग्जाम में फिर हमसे बनते नहीं हैं। ऐसे इस, जब हम क्रम से किसी सब्जेक्ट को पढ़ें तो एक भी फैक्ट नहीं छोड़ना चाहिए, सारे फैक्ट को कवर कर लेना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। दूसरी जो सदस्य थी वो राजकुमारी अमृता कौर थी। इनका चयन जो है वो मध्य प्रदेश से हुआ था। खैर मध्य प्रदेश 1956 में बना है, इसके पहले ये अलग-अलग भागों में सीपी एंड बरार, मध्य प्रांत और रियासतों के रूप में था, तो ये मध्य प्रदेश से चयनित हुई थी। इनके बारे में याद रखेंगे कि ये मध्य प्रदेश की संविधान सभा या भारत की संविधान सभा में मध्य प्रदेश का प्रतिनिधित्व करती थी। उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ सत्तावन तक भारत की पहली स्वास्थ्य मंत्री रही और भारत में स्वास्थ्य मंत्री बनने वाली पहली महिला या पहली स्वास्थ्य मंत्री बनी राजकुमारी अमृता कौर। इनके बारे में एक बहुत महत्वपूर्ण बात हमें याद रखनी है कि समान नागरिक संहिता का प्रस्ताव का समर्थन किया था। देखिए, अभी बहुत चर्चा में है यूसीसी, समान नागरिक संहिता, इसका प्रस्ताव संविधान सभा में किस मध्य प्रदेश की महिला प्रतिनिधि या किस मध्य प्रदेश के प्रतिनिधि ने प्रस्तुत किया था या समर्थन किया था, तो उसका आंसर होगा राजकुमारी अमृता कौर। ऐसे प्रश्नों पर विशेष ध्यान देना है हमें। सरोजनी नायडू, ये संविधान सभा के उन पंद्रह में से एक सदस्य थी। 1925 में कांग्रेस की प्रथम अध्यक्ष बनी। कांग्रेस की प्रथम अध्यक्ष पहले एनी बेसेंट बन चुकी थी। ये एनी बेसेंट जो थी वो 1917 में बनी थी। वो पहली भारतीय महिला थी जो कांग्रेस की अध्यक्ष बनी, लेकिन वो क्योंकि विदेश थी, विदेशी महिला थी, आयरिश महिला थी, इसलिए पहली भारतीय महिला कौन थी? तो प्रथम भारतीय महिला जो कि कांग्रेस की अध्यक्ष रही और 1925 में इन्होंने भारत कांग्रेस की अध्यक्षता की, वो सरोजनी नायडू थी। यूपी की पहली राज्यपाल भी बनी ये, यूपी की पहली राज्यपाल रही हैं, याद रखिएगा, भारत की प्रथम महिला राज्यपाल भी यही हैं और भारत कोकिला के उपनाम से इनको जाना जाता है। कुछ फैक्ट हैं जो हमें इन लोगों के बारे में याद रखने ताकि एग्जाम में एक भी प्रश्न ना छूटे। सुचेता कृपलानी, ये उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी और 1963 से 67 तक ये मुख्यमंत्री थी और भारत की पहली मुख्यमंत्री महिला भी, महिला मुख्यमंत्री भी यही थी। कुछ और महिलाएँ हैं जिनके बारे में डिटेल में नहीं, लेकिन थोड़ा नाम के रूप में याद रहे, रट्टा नहीं मारना है इनको, मेमोरी में कहीं जगह दे दीजिए, एक बार नाम याद कर ले, याद नहीं करें लेकिन पढ़ लेंगे तो हमें चार ऑप्शन में से एक जब पूछा जाएगा कि इन चार में से कौन महिला सदस्य नहीं रही तो हम बता पाएंगे। पूर्णिमा बनर्जी, लीला रॉय जी, दुर्गाबाई, हंसा मेहता, कमला चौधरी, रेणुका रॉय, मालती चौधरी, दक्षायनी वेलायुधन, बेगम एजाज रसूल। अब ये आप फोकस कीजिएगा, ये एकमात्र मुस्लिम महिला है। ये प्रश्न आने जैसा है कि भारतीय संविधान सभा में मुस्लिम महिला का प्रति, मुस्लिम का प्रतिनिधित्व करने वाली एकमात्र महिला कौन थी? बेगम एजाज रसूल, अम्मा स्वामी नायकर और एनी मास्कीरोनी। ये संविधान सभा के पंद्रह सदस्य थी, याद रखना है। और थोड़ा विशेष फोकस करते हैं, कुछ ऐसे नेताओं पर भी प्रश्न बने हैं कि आ, किस नेता का चयन कहाँ से किया गया था। सरदार वल्लभ भाई पटेल महाराष्ट्र, जो उस समय बंबई प्रांत हुआ करता था, उससे चुने गए थे। देखिए यहाँ कुछ लोग गुजरात लगा करके इस क्वेश्चन को गलत कर सकते हैं। गुजरात जो है वो एक मई 1960 को राज्य के रूप में बना है। ये पहले बंबई प्रांत का हिस्सा था और महाराष्ट्र भी बंबई प्रांत का हिस्सा था, तो महाराष्ट्र ज़्यादा सही है उसका आंसर, क्योंकि उसे उस, उस समय महाराष्ट्र कहना शुरू कर दिया था। अंबेडकर का चयन भी महाराष्ट्र से ही हुआ था संविधान सभा के लिए। जवाहरलाल नेहरू का चयन संयुक्त प्रांत से हुआ था। राजेंद्र प्रसाद का चयन बिहार से हुआ था।
मध्य भारत जो हमारे क्षेत्र में आता है, वहां से विनायक सीताराम सरवटे बहुत महत्वपूर्ण नाम है, याद रखिएगा। और भी सदस्य हैं, लेकिन मैं उसमें से खास खास जो मुझे लग रहे हैं कि एग्जाम में आ सकते हैं उन पे फोकस कर रहा हूं। मध्य प्रांत और बरार या सीपी एंड बरार से राजकुमारी अमृता कौर, अभी हमने पढ़ा, ये से चुनी गई थी। भगवंत राव मंडलोई, हरि सिंह गौर, ऐसे सदस्यों का चयन किया गया था। लाल सिंह जो है वो भोपाल रियासत से चुने गए थे। अवधेश प्रताप सिंह विंध्य प्रदेश से चुने गए थे। विंध्य प्रदेश से और भी सदस्य थे, लेकिन सभी याद नहीं करना है। अब हम देखते हैं कि प्रांतों के हिसाब से अगर देखा जाए तो संविधान सभा में सबसे ज्यादा जो प्रतिनिधि है वो किस प्रांत से थे। सबसे ज्यादा प्रतिनिधि संयुक्त प्रांत से थे। टोटल 55 प्रतिनिधि इस प्रांत से भेजे गए थे। मध्य प्रदेश के सीपी एंड बरार से कितने भेजे गए थे? 17 प्रतिनिधि भेजे गए थे। ऐसे सबका लिस्ट याद नहीं रखना है, लेकिन मध्य प्रदेश का और सबसे अधिक का याद कर लेना है। हमारे यहाँ रियासतों से भी कुछ प्रतिनिधि भेजे गए थे, जैसे भोपाल से एक प्रतिनिधि, अभी हमने नाम भी पढ़ा, लाल सिंह। इंदौर से एक प्रतिनिधि, ग्वालियर से चार प्रतिनिधि। सबसे ज्यादा किस देसी रियासत के प्रतिनिधि संविधान सभा में शामिल हुए थे? तो उसका आंसर है मैसूर की रियासत, जहां से कुल सात प्रतिनिधि जो हैं वो संविधान सभा में शामिल हुए थे। अब हम दो तीन प्रश्न देखते हैं जो परीक्षा में पूछे जाने जैसे हैं, जिन पे हम, जिनको पढ़ने पर हमें समझ आ जाएगा कि क्या बात है, ये हम क्यों पढ़ रहे हैं। देखिए एक प्रश्न है, संविधान सभा के सदस्यों को निम्न में से किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया था? अभी मैंने आपको बताया कि संविधान सभा का चयन अप्रत्यक्ष तरीके से हुआ है, लेकिन यहां तो प्रश्न ही उल्टा पूछ लिया गया। संविधान सभा के सदस्यों को निम्न में से किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया? प्रश्न सही है, हमारे नॉलेज में थोड़ा परिवर्तन करना है। देखिए जो उस समय के प्रांत थे, वहां की जो विधानसभा थी, उनके द्वारा तो प्रत्यक्ष रूप से इसका चयन किया गया था, लेकिन जनता द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से चयन किया गया था। तो इसका आंसर होगा ए। एक प्रश्न है, संविधान सभा में किस प्रांत का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक था? अभी मैंने बताया कि संयुक्त प्रांत से 55 प्रतिनिधि चुने गए थे। ऐसे प्रश्न आ जाते हैं, इसलिए मैंने आपको सैंपल के तौर पर, मॉडल दिखाने के तौर पर ऐसे कुछ प्रश्न डाले हैं। संविधान सभा में किस देसी रियासत के प्रतिनिधियों ने भाग नहीं लिया था? अभी हमने कुछ देर पहले कवर किया कि हैदराबाद की रियासत के प्रतिनिधियों ने कभी संविधान सभा में भाग नहीं लिया था। और प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से संविधान सभा का सदस्य नहीं रहे? तो क्योंकि ये प्रश्न तो थोड़ा डिटेल हो गया, संविधान सभा में प्रारूप समिति जब हम पढ़ेंगे तो उसके सदस्य के नाम दिए हुए हैं और उनमें से एक व्यक्ति जो है वो नहीं है। अब जब ये प्रारूप, इसका आंसर आप लोग कीजिएगा कि इन चारों में से कौन ऐसा सदस्य था जो संविधान सभा में शामिल नहीं था।
K M Munshi, Gopal Swami Ayyangar, H H Beg और टी टी कृष्णामाचारी, ये जो तीनों सदस्य हैं ये संविधान सभा में शामिल थे, एच एच बेग नहीं शामिल थे। संविधान सभा का प्रतिवेद प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था, इसी पर आ रहे हैं अब हम। ये दिल्ली में आयोजित किया गया था। देखिए कांग्रेस का पहला अधिवेशन किसी और स्थान पर हुआ है, बच्चे कंफ्यूज होते हैं, कांग्रेस का पहला अधिवेशन अलग स्थान पे हुआ है और हम संविधान सभा की बात कर रहे हैं, इसका पहला अधिवेशन जो है वो दिल्ली में हुआ है। अब आगे बढ़ते हैं। अभी हमने पढ़ा कि संविधान सभा में कितने सदस्य थे, उनका वर्गवार किस तरीके से विभाजन था, उनका कांग्रेस पार्टी, मुस्लिम लीग और अन्य के रूप में किस प्रकार विभाजन था, देशी रियासतों से कितने सदस्य चुने गए थे, ये अभी हमने पढ़ा। प्लस हमने साथ में पढ़ा कि मध्य प्रदेश में किस किस देशी रियासत से कितने सदस्य थे, कुछ विशेष सदस्य कहाँ कहाँ से चुने गए थे, जैसे हमने अंबेडकर के बारे में पढ़ा, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। फिर हमने पढ़ा कि जो पंद्रह महिला सदस्य थी या एस टी एस सी से कितने कितने सदस्य हैं और फिर उनमें कौन महत्वपूर्ण है, उनके बारे में भी हमने फैक्चुअल नॉलेज लिया। अब हम आगे बढ़ते हैं कि संविधान निर्माण की जो प्रक्रिया रही उसके बारे में हमें कुछ बातें याद रखनी है। सबसे पहला 9 दिसंबर वो तारीख थी, 9 दिसंबर 1946, जब संविधान सभा बैठी थी, पहली बार सम्मेलन जिसने किया था। इसका चुनाव किस टाइम पे किया गया था, तो इसका ये जो प्रोसेस अभी हमने पढ़ा है ये जुलाई और अगस्त के महीने में किया गया था, या जुलाई और अगस्त महीने में इसके सदस्यों को चुना गया था। तो संविधान सभा का चुनाव जुलाई अगस्त महीने में हुआ था और उसकी पहली बैठक जो है वो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। अब इस बैठक में क्या-क्या हुआ है, इसकी प्रथम बैठक में 211 सदस्य शामिल हुए थे। क्यों भाई 389 टोटल सदस्य थे तो फिर 211 ही शामिल क्यों हुए? क्योंकि मुस्लिम लीग उस समय समर्थन नहीं कर रहा था, उसके सदस्य कोई भी शामिल नहीं हुए थे, इसलिए सदस्य संख्या कम है। मुस्लिम लीग ने इसमें भाग नहीं लिया था। इसके पहले जो अध्यक्ष या अस्थायी अध्यक्ष जो है वो सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया। क्यों चुना गया था सच्चिदानंद सिन्हा को? देखिए फ्रांस जो है वो विश्व में एक उदाहरण है जहां संविधान बनाने की पहली बार प्रक्रिया या संविधान सभा का गठन किया गया था। और फ्रांस में उस समय जब क्रांति हुई थी तब उस सभा के जो सबसे वरिष्ठ व्यक्ति थे उनको अध्यक्ष बनाया गया था। यहाँ भी उसी पैटर्न को फॉलो किया गया जिससे सच्चिदानंद सिन्हा जो है वो अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए, लेकिन क्योंकि मुस्लिम लीग जो है वो इससे सहमत नहीं था, इसलिए अगली बार जब बैठक होगी या दो दिन बाद इनको 11 दिसंबर को राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष बनाया जाएगा। उपाध्यक्ष कौन थे इसके? वो भी अस्थायी ही थे।
जो जबलपुर के निवासी फ्रैंक एंथोनी थे उनको अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। इस पे भी एक प्रश्न अभी हाल ही में परीक्षा में पूछा जा चुका है और अधिकांश बच्चे जो है H S Mukherjee, H C Mukherjee answer करके आए। ये इसके स्थायी अध्यक्ष थे जो कि 11 दिसंबर को बनाए गए थे, लेकिन उसके पहले दो दिन के लिए अस्थायी अध्यक्ष फ्रैंक एंथोनी को बनाया गया था। अध्यक्ष में और उपाध्यक्ष में याद रखिएगा सच्चिदानंद सिन्हा और फ्रैंक एंथोनी का नाम हमें दिमाग में सेट करके रखना है। जब अगली बैठक हुई 11 दिसंबर को तो सभा ने राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष बनाया और मुस्लिम लीग भी इससे सहमत हो गई, इसलिए अब वो भी इसमें शामिल होगी। उपाध्यक्ष में दो लोगों के नाम है क्योंकि बाद में इनका स्थान एच सी मुखर्जी का स्थान बी टी कृष्णामाचारी ले लेंगे। ये दोनों स्थायी अध्यक्ष हैं, लेकिन कुछ साल, आ, कुछ समय बाद बी टी कृष्णामाचारी आएंगे, याद रखना है हमें। 13 दिसंबर बहुत महत्वपूर्ण तिथि है। 13 दिसंबर को जवाहरलाल नेहरू ने जो अभी प्रश्न था ने उद्देश्य प्रस्ताव जो है वो रखा था। अब अधिकांश स्टूडेंट सोचते हैं कि 9 दिसंबर को पहली बैठक हुई, 11 दिसंबर को दूसरी बैठक हुई, 13 दिसंबर को तीसरी बैठक हुई, इसलिए उस प्रश्न का आंसर कि जवाहरलाल नेहरू ने कौन सी बैठक में इसका प्रस्ताव रखा था, मैं तीन आंसर करके आ गए। लेकिन 9 के बाद 10 भी एक तारीख थी, 11 के बाद 12 भी एक तारीख थी। इनकी विशेषताएं बहुत विशेष ना होने के कारण पढ़ाया नहीं जाता है, लेकिन इनमें भी कुछ ना कुछ हुआ है। 13 दिसंबर की बात करते हैं तो जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव रखा जो कि बाद में 22 जनवरी 1947 को जो है वो सर्वसम्मति से स्वीकृत किया गया था। ये विषय याद रखना है। इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं कि 13 दिसंबर को जो प्रस्ताव आया था उसमें संविधान सभा के समक्ष दो बातें बहुत क्लियर हो गई थी कि हमें किन आदर्शों या को पालन करते हुए हमारी संविधान की रूपरेखा बनानी है या संविधान को बनाना है। तो संविधान की मूल आदर्श की रूपरेखा इस उद्देश्य प्रस्ताव में प्रस्तुत की गई थी और भारत को इसी उद्देश्य प्रस्ताव में एक संप्रभु गणराज्य घोषित किया गया था। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस प्रस्ताव के माध्यम से संविधान सभा ने भारत को एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य घोषित किया था, तो वो उद्देश्य प्रस्ताव ही था जिसके माध्यम से भारत को एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य घोषित किया गया था। इसके बारे में अब कुछ और फैक्ट हैं। एक व्यक्ति थे बहुत महत्वपूर्ण है, संवैधानिक सलाहकार बी एन राव। इन्होंने 60 देशों का अध्ययन करके एक प्रारूप तैयार किया था। समितियों के माध्यम से हमारा संविधान बनाया गया। अब हमने अभी समझ लिया है कि 9 दिसंबर, 11 दिसंबर और 13 दिसंबर की तारीखों में क्या-क्या हुआ। अब 389 सदस्य एक स्थान पर बैठे हुए हैं और उन्हें एक संविधान बनाना है।
अगर कोई भी 389 सदस्य किसी एक काम को करने जाएंगे तो इम्पॉसिबल है कि वो उसे कर पाए। तो यहाँ पे भी ऐसी ही स्थिति बन रही थी, इसलिए संविधान बनाने के लिए एक तरीका अपनाया गया कि इन 389 में से कुछ छोटे-छोटे समितियां बना दी गई कि इस काम को फलानी समिति करेगी, इस काम को फलानी समिति करेगी। ऐसे बहुत सारी समितियां बनाई गई। आगे हम पढ़ेंगे उनके नाम, याद भी करवाऊंगा मैं आपको कोडिंग के माध्यम से, और कौन-कौन उनके अध्यक्ष थे वो भी हम याद करेंगे। लेकिन अभी महत्वपूर्ण बात यह है कि हमारा जो पूरा 389 सदस्य हैं वो किसी काम को नहीं कर रहे हैं। उन्होंने छोटी-छोटी समिति बना दी, जैसे प्रारूप समिति, जैसे झंडा समिति, और अब वो समिति अपना अपना जो सब्जेक्ट दिया गया है उस काम को करेंगे। इसके अगला प्रोसेस क्या होगा, समितियां ने जो काम किया है उसे 389 सदस्यों की सभा के सामने प्रस्तुत किया जाएगा और फिर उस पर चर्चा होगी और उस पर आम सहमति हो जाने पर उसे स्वीकार करके वा-, आ, उसे प्रकाशित कर दिया जाएगा। ऐसे धीरे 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 करके हमारे संविधान का निर्माण होगा। ऐसे यही प्रक्रिया हमारे संविधान को बनाने में पालन की गई, इसलिए यहाँ फैक्ट लिखा हुआ है कि समितियों के माध्यम से संविधान बनाया गया। इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो समिति थी वो प्रारूप समिति है, जिसका गठन की तारीख भी हमें याद रखनी है, 29 अगस्त 1947 को इस समिति का गठन किया गया था। इसी के अध्यक्ष अब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, जिन्होंने महत्वपूर्ण रूप से उसका खाका तैयार किया और संविधान को बनाने में अहम योगदान दिया। जिसे संविधान का प्रारूप तैयार करना था, और थोड़ी बातें समझ लेते हैं। संविधान का 3 बार वाचन किया गया। ये वाचन क्या होता है? इसका मतलब है इसे पढ़ा गया। 3 बार वाचन किया गया, कब कब किया गया और किस रूप में किया गया वो समझते हैं। इसका जो प्रथम वाचन था वो 4 नवंबर 1948 को किया गया, जो केवल 5 दिन तक चला और उसमें केवल 9 बार चर्चाएं की गई। मतलब केवल संविधान का आउटलाइन इसमें चर्चा के रूप में था। दूसरा जो वाचन था वो 15 नवंबर 1948 से खंडवार चर्चा वाला था, जो टोटल 17 अक्टूबर तक चला, मतलब अगले साल 1949 में 17 अक्टूबर तक चलेगा। ये सबसे लंबा चलने वाला वाचन था, जिसमें सभी सदस्यों ने 7653 संशोधन प्रस्तावित किए थे और ये उन्नीस सौ उनचास तक चला था। इसका जो अंतिम वाचन है वो 14 नवंबर 1949 को होगा, जो 24 नवंबर तक चलेगा और 24 नवंबर को आखिरी इनकी बैठक होगी। 26 नवंबर को हस्ताक्षर होंगे और हमारा संविधान अंगीकृत कर लिया जाएगा। इसको और आगे समझेंगे हम। अंबेडकर जो हैं उन्होंने लास्ट में जब अंतिम वाचन हुआ तो एक प्रस्ताव रखा जिसका नाम हमें रटना है, the constitution as settled by the assembly be passed. ऐसा एक प्रस्ताव अंबेडकर जी लाए जिसे तीसरे वाचन में सर्वसहमति से पास कर दिया और इसी से भारतीय संविधान बना। अब ओवरऑल इसको एक बार शॉर्ट में हम समझते हैं कि देखिए 389 सदस्यों ने अपने आप को छोटी-छोटी समितियों में बांट लिया है।
और छोटी-छोटी जो समितियां हैं वो अपना अपना काम करके लाएंगी और फिर वाचन शुरू होगा। और पहला, दूसरा और तीसरा ऐसे वाचनों के माध्यम से उन समितियों द्वारा तैयार किए गए कंटेंट पर बातें होंगी, चर्चा होंगी। और फिर अंततः तीसरा जो वाचन है उसमें अंबेडकर जी एक ओवरऑल प्रस्ताव पास कर, प्रेस करेंगे जिसे सर्वसम्मति से स्वीकृत किया जाएगा। तीसरा वाचन जो है वो 24 नवंबर तक चला था और संविधान सभा की जो अंतिम बैठक है वो भी इसी दिन हुई थी। लास्ट में ये 26 नवंबर को एक बार और मिले जहां हस्ताक्षर किए गए थे। हस्ताक्षर करके संविधान सभा अब अपना काम पूर्ण कर चुकी है, उन्होंने संविधान बना दिया है। इसमें जनता का भी कोई पार्टिसिपेशन रहा क्या, उस पे भी हम फोकस करते हैं। जनता का पार्टिसिपेशन रहा। ये जो खाका हमारी समितियों ने तैयार किया इसका दो बार प्रकाशन हुआ और जो प्रकाशन है वो याद रखिएगा देहरादून से किया गया था। देहरादून में इसका प्रकाशन किया गया और भारतीयों को तारीख के साथ करते हैं। फरवरी 1948 में पहली बार इसका प्रकाशन हुआ और 8 माह का समय दिया गया भारत की जनता को कि अगर आपके पास कोई विचार है, आपके पास कोई संशोधन है, आपका कोई विशेष इसमें जो प्रावधान जुड़वाना चाहते हैं तो आप हमें पेश करें। संविधान सभा के समक्ष उस प्रस्ताव को पेश किया गया और फिर इन चर्चाओं में उन बातों को भी शामिल किया गया जो जनता चाहती थी कि संविधान में शामिल हो, और इस प्रकार जनता का भी इसमें पार्टिसिपेशन पूरा पूरा रहा। और अंततः 26 नवंबर 1946 को भारत का संविधान बनकर के तैयार हो गया। इसके आगे की बातें हम कवर करेंगे अगले वीडियो में, लेकिन इसका जो पढ़ने का तरीका है वो बहुत कंफ्यूज कर देता है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि हम जब किसी स्टोरी के फॉर्मेट में किसी घटना को पढ़ते हैं तो उसमें से जो साल या जो वर्ष या जो तारीखें होती हैं उन्हें एक टेबल बनाकर, चार्ट बनाकर अलग से याद करना चाहिए, जैसे मैं अभी आपको करवा रहा हूं। सबसे पहले हमने एक तारीख याद की 29 जुलाई 1945, जब ब्रिटेन में लेबर पार्टी की सरकार आई और उसी के बाद 1945 में भारत में भी आम चुनाव हुए। 24 मार्च को कैबिनेट मिशन दिल्ली पहुंच गया। 16 मई को कैबिनेट मिशन ने अपनी संवैधानिक योजना या अपना प्रस्ताव प्रस्तुत कर दिया। 16 जून को मुस्लिम लीग कैबिनेट मिशन की योजना पर स्वीकृति दे देती है। 16 अगस्त को अंतरिम सरकार में वो शामिल ना होने के कारण मुस्लिम लीग जो है वो प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मना लेती है, क्योंकि अंतरिम सरकार बन चुकी थी जिसे देश चलाना था। 2 सितंबर को कांग्रेस की अंतरिम सरकार का गठन हुआ और 13 अक्टूबर 1946 को अंतरिम सरकार में मुस्लिम लीग शामिल हो गई।
9 दिसंबर वो तारीख है जब अब बैठक होना शुरू होगी और संविधान बनना शुरू होगा। एक महत्वपूर्ण पॉइंट जो हमें याद रखना है, 11 अगस्त 1947, 15 अगस्त के 4 दिन पहले पाकिस्तान में संविधान सभा बन चुकी है, जिसका अध्यक्ष बनाया गया है मोहम्मद अली जिन्ना को। हमारे काम की बात नहीं, लेकिन फैक्ट के रूप में एग्जाम में आ सकता है कि पाकिस्तान की संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? मोहम्मद अली जिन्ना। भारत की संविधान सभा में कभी शामिल नहीं हुए, ना गांधी जी कभी शामिल हुए, ना मोहम्मद अली जिन्ना कभी शामिल हुए, लेकिन वो पाकिस्तान के संविधान सभा के अध्यक्ष थे। और पाकिस्तान सभा, संविधान सभा के अध्यक्ष वो कब बने थे? आज़ादी के 4 दिन पहले 11 अगस्त 1947 को। तो ऐसे तारीख वाइज जो घटनाएं होती हैं उनको लिख करके अलग से याद करना चाहिए ताकि सारा कंफ्यूजन खत्म हो जाए। हमें 2-3 फैक्ट और याद करने हैं। अंग्रेज तो चले गए, लेकिन जाते जाते भारत में शरारत का बीज बो गए, ऐसा एक बहुत कथन, बहुत विशेष कथन है, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कहा था, याद रखिएगा। ऐसे कोटेशंस हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो अगले वीडियो में हम कवर करेंगे कि संविधान के बारे में किसने क्या कहा, हमारे उद्देशिका के बारे में किसने क्या कहा, वो अगले वीडियो में हम कवर करेंगे। मेरा मानना है कि पृथक निर्वाचित अल्प निर्वाचन अल्पसंख्यकों के लिए आत्मघाती साबित होगा, ऐसा गोविंद वल्लभ पंत का स्टेटमेंट था, परीक्षा में पूछा जा सकता है, याद रखिएगा। और एक महत्वपूर्ण बात, अभी कुछ दिनों से महिलाओं का आरक्षण बहुत चर्चा का विषय है, उससे रिलेटेड एक कोटेशन है कि महिलाओं के लिए आरक्षण नहीं चाहिए, हमें सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक न्याय चाहिए, ऐसा संविधान सभा के समक्ष कोटेशन प्रस्तुत किया था या ऐसा वर्डिक्ट दिया था हंसा मेहता ने। ये याद रखिएगा, हंसा मेहता ने कहा था कि आरक्षित सीटों की आवश्यकता नहीं है, ना ही पृथक निर्वाचन की जरूरत है, महिलाओं को केवल न्याय की जरूरत है, ऐसा इस संविधान सभा के समक्ष स्टेटमेंट रहा। तो अभी हमने आज के वीडियो में पढ़ा कि संविधान सभा कैसे बनी, कैबिनेट मिशन ने किस प्रक्रिया का पालन करते हुए संविधान सभा के सदस्यों को बनाया, संविधान सभा में कौन-कौन सदस्य शामिल था, उनकी क्या-क्या विशेषताएं थी, आंकड़े भी हमने कि कितने सदस्य थे, पाकिस्तान के अलग होने पर कितने सदस्य बचे, फिर उनको वर्गवार एस टी, एस सी, महिला इस फॉर्म में भी पढ़ा, सभी सदस्यों के बारे में भी जानकारी ली। अब हमारा संविधान बन करके तैयार होने वाला है। अगले जो वीडियो होगा उसमें हम समितियां जिन्होंने बहुत महत्वपूर्ण रोल निभाया था संविधान निर्माण में उनकी बात करेंगे। संविधान के जो स्रोत हैं कि किस देश के संविधान से हमने क्या चीज़ सीखी और हमारे संविधान में शामिल की, उस पर बात करेंगे। और संविधान की कुछ विशेष फैक्ट्स होते हैं जो हमें बहुत काम के हैं। जैसे मैं जाते-जाते आपके सामने एक फैक्ट बोल रहा हूँ, आप बताइएगा कमेंट में कि भारतीय संविधान का सिंबल क्या था, संविधान सभा ने संविधान का सिंबल किसे बनाया था, इसकी मुद्रा किसे बनाई गई थी, वो आप कमेंट में बताइएगा। अगले वीडियो में मिलते हैं, धन्यवाद।